विश्व में कपास की खेती, शल्य चिकित्सा, लकड़ी की नाली, भूकंप एवं जुते हुए खेतों के साक्ष्य कहाँ से प्राप्त हुए हैं? बताना है दोस्तों कि विश्व में कपास की खेती, शल्य चिकित्सा, लकड़ी की नालियां, भूकंप और जुते हुए जो खेत है उसके सर्वप्रथम साक्ष्य कहाँ से प्राप्त हुए हैं? ऑप्शन ए कोटा, बारा, झालावाड़ या कालीबंगा। कहाँ से प्राप्त हुए हैं दोस्तों? तो ऑप्शन डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, कालीबंगा हनुमानगढ़ में स्थित है, जहां से ये सारे साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। विश्व का सबसे बड़ा सती माता का मंदिर कौन से जिले में स्थित है? उदयपुर, भीलवाड़ा, बूंदी या झुंझुनू। तो ऑप्शन डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, झुंझुनू के अंदर सती माता का मंदिर स्थित है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। रेगिस्तानों की पूर्ति करनी है दोस्तों कि मैं स्थित रेगिस्तान का एकमात्र मंदिर है जहां देवी की पीठ की पूजा की जाती है। तो रेगिस्तान की पूर्ति करनी है कि कहां पर क्या आने वाला है। तो इसमें ऑप्शन सी करेक्ट आंसर हो जाएगा कि सोरसेन बारा, सोरसेन बारा में स्थित ब्राह्मणी माता का एकमात्र मंदिर है जहां देवी के पीठ की पूजा की जाती है। ऑप्शन सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। विश्व का एकमात्र खेजड़ली वृक्ष मेला कहाँ बढ़ता है? खेजड़ली वृक्ष मेला है कहाँ पर बढ़ता है ये आपको बताना है। पाली, बाड़मेर, जालोर या फिर जोधपुर। करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, जोधपुर में खेजड़ली का वृक्ष मेला बढ़ता है। चीतर महल, उम्मेद भवन जिनको एक रियासती महल कहा जाता है, वो भी आपके जोधपुर में स्थित है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। विश्व की पहली बार सितंबर उन्नीस सौ सत्तानवे को सौर ऊर्जा से संचालित नाव उदयपुर में कौन सी झील पर चलाई गई थी? तो सौर ऊर्जा से चलने वाली जो नाव थी दोस्तों वो पहली बार उदयपुर के अंदर चलाई गई थी। पूछा है कि कौन सी झील पर चलाई गई थी वो आपको बताना है। ऑप्शन सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, पिछोला झील पर सौर ऊर्जा से संचालित नाव उदयपुर में चलाई गई थी विश्व में पहली बार। ठीक है, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। भारत में एकमात्र जगह जहां बकरा ईद पर ऊंट की कुर्बानी दी जाती है। एग्जाम की दृष्टि से वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों कि भारत में एकमात्र ऐसी जगह बतानी जहां पर ईद पर ऊंट की कुर्बानी दी जाती है, कि मुबारक महल टोंक या फिर मुबारक महल जयपुर, कोटा या फिर बारा। मुबारक महल टोंक में बकरा ईद पर ऊंट की कुर्बानी दी जाती है। ऑप्शन ए आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। एकमात्र विभीषण जी का मंदिर कहाँ स्थित है? विभीषण जी का मंदिर एक ही मंदिर है राजस्थान में, जो कि कहाँ पर स्थित है? केथुन कोटा में स्थित है। ऑप्शन बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
राज्य की सर्वाधिक खारी झील कौन सी है? दोस्तों बताना है कि राज्य की सर्वाधिक खारी झील पूछा है, ठीक है, तो ये बताना आपको। तो सर्वाधिक खारी झील हो जाएगी पंचभद्रा झील, जो कि बाड़मेर के अंदर स्थित है। और दोस्तों क्वेश्चन ऐसे भी पूछा जा सकता है कि सबसे बड़ी खारी झील कौन सी है, तो उस कंडीशन में आपको सांभर झील बता देना है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। औद्योगिक दृष्टि से सबसे पिछड़ा जिला है, किसे माना जाता है औद्योगिक दृष्टि से सबसे पिछड़ा जिला? बाड़मेर, पाली, सिरोही या फिर जालोर। तो ऑप्शन डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा जालोर, जो कि औद्योगिक दृष्टि से पिछड़ा जिला माना जाता है। सर्वाधिक नदियों वाला जिला है, तो सर्वाधिक नदियों वाला जिला बताना है दोस्तों आपको, बूंदी, बारां, झालावाड़ या फिर कोटा। ऑप्शन डी कोटा आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। सर्वाधिक नदियों वाला जिला किसे कहा जाता है? कोटा जिले को कहा जाता है। और दोस्तों सर्वाधिक नदियों वाला संभाग भी पूछा जाए तो वो भी आपको कोटा संभाग ही बताना है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। सर्वाधिक मसाला उत्पादक जिला है, तो सर्वाधिक मसाला उत्पादन करने वाला जिला आपको बताना है दोस्तों कि कौन सा जिला है, टोंक, जयपुर, बारां या फिर झालावाड़। ऑप्शन सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा बारां। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। सर्वाधिक लू व आंधी वाला जिला है, सर्वाधिक लू व आंधी वाला जिला बताना है दोस्तों, श्रीगंगानगर, बीकानेर, चूरू या सीकर। ऑप्शन ए आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। सर्वाधिक लू व आंधी वाला जिला श्रीगंगानगर। श्रीगंगानगर को सर्वाधिक फल उत्पादन वाला जिला भी कहते हैं और सर्वाधिक सिंचाई वाला जिला भी इसी को कहते हैं, ठीक है। और न्यूनतम सिंचाई वाले जिले की बात की जाए तो राजसमंद जिला न्यूनतम सिंचाई वाला जिला है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। सर्वाधिक पशु मेलों का आयोजन कौन से जिले में होता है? नागौर, बीकानेर, चूरू या फिर सीकर। ऑप्शन ए आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नागौर में सर्वाधिक पशु मेलों का आयोजन किया जाता है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। सर्वाधिक क्षेत्रफल वाला जिला है, क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा जिला कौन सा है वो आपको बताना है। तो ऑप्शन बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा जैसलमेर। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। सर्वाधिक पशु घनत्व वाला जिला है, भरतपुर, जैसलमेर या अजमेर। ऑप्शन ए आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। सर्वाधिक पशु घनत्व वाला जिला दौसा, सर्वाधिक पशु संपदा वाला जिला पूछ लिया जाए तो बाड़मेर बताना है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। न्यूनतम सिंचाई वाला जिला है, देखो अभी अभी मैंने आपको बताया था कि जो सर्वाधिक सिंचाई वाला जिला है वो श्रीगंगानगर है, ठीक है। अब न्यूनतम सिंचाई वाला जिला कौन सा है, तो इसमें ऑप्शन में दिया हुआ नहीं है दोस्तों। न्यूनतम सिंचाई वाला जो जिला है वो है राजसमंद है। कौन सा है? राजसमंद है न्यूनतम सिंचाई वाला जिला। ये सारे ऑप्शन गलत है, ठीक है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। कौन से संभाग का आकार जम्मू कश्मीर के समान है? जयपुर संभाग या बीकानेर संभाग या जोधपुर संभाग या अजमेर संभाग। ऑप्शन डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा अजमेर संभाग का आकार जम्मू कश्मीर के समान है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
राजस्थान का अंडमान कौन से जिले को कहा जाता है? दोस्तों वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। ये वो क्वेश्चन है जो परीक्षा में बार बार पूछे जाते हैं, बेसिक लेवल के क्वेश्चन है, ज्यादा टफ नहीं है। मुझे लगता है शायद सभी बच्चे इसके सारे आंसरों को ही ठीक कर देंगे या फिर पंद्रह से ऊपर सभी का स्कोर जाएगा, ये तो मुझे लगता है, क्योंकि बेसिक लेवल के क्वेश्चन है, ज्यादा हार्ड नहीं है, लेकिन ये इन्हीं को घुमा फिरा कर पूछा जाता है। तो राजस्थान का अंडमान कौन से जिले को कहा जाता है ये आपको बताना है। जैसलमेर, जोधपुर, कोटा, अजमेर। जैसलमेर को राजस्थान का अंडमान कहा जाता है। बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। राजस्थान में कर्क रेखा कौन से जिले से होकर गुजरती है? थंबनेल वाला क्वेश्चन है कि राजस्थान में कर्क रेखा कौन से जिले से होकर गुजरती है? उदयपुर, प्रतापगढ़, डूंगरपुर, बांसवाड़ा। दोस्तों देखो इस क्वेश्चन को दो प्रकार से पूछा जाता है कि राजस्थान में कर्क रेखा कौन से जिले से होकर गुजरती है, ऐसा अगर पूछा जाएगा तो आपको बताना है ऑप्शन डी बांसवाड़ा। ठीक है, ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर है कि कर्क रेखा कौन से जिले से होकर गुजरती है, तो बताना है बांसवाड़ा। अगर ये पूछ लिया जाता है कि कर्क रेखा कौन से जिले को टच करके निकलती है, टच करके ही जाती है या फिर गुजरती है, तो वो हो जाएगा आपका डूंगरपुर। ठीक है, ध्यान रखना है दोनों क्वेश्चनों को, ऐसे ही घुमा फिरा कर पूछा जाता है बेसिक लेवल के जो क्वेश्चन होते हैं उनको। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। विश्व की सबसे बड़ी प्रशस्ति राज प्रशस्ति कौन सी झील पर स्थित है? तो राजसमंद झील जो राजसमंद में स्थित है वहीं पर आपकी विश्व की सबसे बड़ी प्रशस्ति राज प्रशस्ति स्थित है। उम्मीद करता हूं दोस्तों वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीक ऐसे ही धमाकेदार टेस्ट सीरीज के साथ। जय हिंद।